Hello friends, welcome to SSC maker. दोस्तों, हमने railway NTPC group D परीक्षा के लिए क्रैश कोर्स स्टार्ट कर दिए हैं और इस क्रैश कोर्स में हम देखेंगे साइंस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। देखिए दोस्तों, होता क्या है, railway NTPC group D परीक्षा में लगभग 70 से 80 परसेंट क्वेश्चन रिपीट करते हैं, यानी प्रीवियस ईयर से पूछे जाते हैं। दोस्तों, अगर आप सारे पेपर तैयार कर लेते हैं तो आपके 70 से 80 परसेंट क्वेश्चन यहाँ से तैयार हो जाएंगे और मैं आपको बताते चलूँगी कि कौन-कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और कौन-कौन से क्वेश्चन ज़्यादा रिपीट होते हैं। तो ये देखिए क्रैश कोर्स का साइंस का जो है 31 वीडियो है, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है दोस्तों, देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक व्युत्पन्न परिणाम नहीं है? तो दोस्तों वह क्या है, द्रव्यमान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा सेकंड क्वेश्चन है दोस्तों, घूर्णन करती एक गोल मेज पर अचानक एक लड़का आकर बैठ जाता है, मेज की कोणीय वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा, बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह जो है बढ़ जाएगा, ठीक है। जो मेज का कोणीय वेग होगा वह क्या होगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, थर्मस फ्लास्क के आविष्कार हैं किससे रिलेटेड है दोस्तों, यहाँ पे ये बताना है हमें। तो दोस्तों थर्मस फ्लास्क जो है रिलेटेड है संवहन से, विकिरण से, चालन से, इट मीन्स चालन, संवहन और विकिरण से, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, तेज हवा वाली रात्रि में ओस नहीं बनती क्योंकि, क्योंकि दोस्तों वाष्पीकरण की जो दर है वो तेज होती है, इसलिए जो है तेज हवा वाली रात्रि में ओस नहीं बनती, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसकी ऊष्माधारिता अधिक है? तो दोस्तों वह क्या है बताइए, वह है दोस्तों जल, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सी तरंगे शून्य में संचरण नहीं कर सकती? तो दोस्तों वह क्या है बताइए, कौन सी है वह तरंगे जो शून्य में संचरण नहीं कर सकती? तो दोस्तों वह है ध्वनि, ठीक है। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? तो दोस्तों वह रिलेटेड है ध्वनि से, ठीक है। दोस्तों जब किसी ध्वनि स्रोत या श्रोता के बीच आपेक्षिक गति होती है तो श्रोता को जो ध्वनि सुनाई पड़ती है उसकी आवृत्ति जो है मूल आवृत्ति से कम या अधिक होती है, इसी को क्या कहते हैं, डॉपलर प्रभाव या फिर डॉपलर इफेक्ट, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो sscmaker को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लाल कांच को अधिक ताप पर गर्म करने पर वह कैसा दिखाई देगा? तो दोस्तों जो लाल कांच होता है अगर हम उसे अधिक ताप पर गर्म करेंगे तो वह कैसा दिखाई देगा, हरा, ठीक है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नाइन्थ क्वेश्चन है, मनुष्य की आंख में प्रकाश तरंगे किस स्थान पर स्नायु उद्योगों में परिवर्तित होती है? तो दोस्तों वह कौन सा होता है बताइए? वह है दोस्तों रेटिना से, ठीक है। दोस्तों रेटिना ही है जिस पे इमेज भी बनती है, ठीक है। तो दोस्तों मनुष्य की जो आंख है उसमें प्रकाश तरंगे किस स्थान से? रेटिना से, ठीक है। रेटिना से जो है स्नायु उद्योगों में परिवर्तन होती है, ठीक है दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जो कि बार बार रिपीटेड होता है, वह है दोस्तों लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? तो दोस्तों आपको ये क्वेश्चन रट ही गया होगा, वह है गैल्वेनाइजेशन, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, खनिज क्या है? तो दोस्तों वह क्या होते हैं? अकार्बनिक ठोस, ठीक है। दोस्तों खनिज जो है ऐसे भौतिक पदार्थ है जो खान से गोद कर निकाले जाते हैं, ठीक है। और कुछ उपयोगी जो खनिज पदार्थ है उनके नाम क्या है दोस्तों? वह है लोहा, अभ्रक, कोयला, बॉक्साइट, जिससे क्या बनता है? एल्यूमिनियम। नमक पाकिस्तान और भारत के अनेक क्षेत्रों में खान से नमक निकाला जाता है, ठीक है। जो नमक है वो दोस्तों कहाँ से निकाला जाता है? भारत और पाकिस्तान के अनेक क्षेत्रों में, ठीक है। खान जो होती हैं वहाँ से निकाला जाता है। इसके अलावा दोस्तों जो उपयोगी खनिज पदार्थ हैं उनमें नाम शामिल किसके हैं? जस्ता हो गया और चूना पत्थर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन रासायनिक परिवर्तन प्रस्तुत करता है? तो दोस्तों पारदिक यानी मरकरी ऑक्साइड की उष्णता, ठीक है। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, निम्नलिखित युग्म में से कौन सा साधारण टॉर्च सेल के टर्मिनलों को बनाता है? दोस्तों टॉर्च जो सेल होता है उसको बनाने में जो टर्मिनल होते हैं उनके नाम बताने हैं, कौन-कौन से उसमें यूज़ होते हैं। तो दोस्तों वह होता है जिंक और कार्बन, ठीक है। दोस्तों सामान्यतः जो है प्रयोग में आने वाला जो शुष्क सेल है, ठीक है, एक जिंक कार्बन बैटरी होती है जिसे शुष्क लेक्लांची सेल भी कहते हैं। और इसकी जो सामान्य स्थिति है या ना, यानी कि बिना धारा की स्थिति में वोल्टता होती है दोस्तों 1.5 वोल्ट, ठीक है, जो कि क्या करती है, अल्कलाइन बैटरी के सामान्यतः वोल्टता के बराबर हैं। जहाँ पर दोस्तों 4.5 वोल्ट से अधिक वोल्टेज की ज़रूरत पड़ती है और वहाँ कई ऐसे सेल होते हैं श्रेणी कम यानी सीरीज में जोड़ दिए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। और जो सेल श्रेणी होती है उस क्रम में जोड़ने पर क्या होता है दोस्तों, उस क्रम में जोड़ने पर जो है छः कार्बन जिंक या अल्काइन सेल सीरीज में जुड़े होते हैं। और इसी तरह जो है जहाँ अधिक धारा की आवश्यकता होती है वहाँ कई सेलों को जो है समानांतर क्रम जो होता है उसमें जोड़ दिया जाता है, यानी कि पैरेलल जोड़ते हैं उनको, ठीक है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी बार बार रिपीट होता है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस अम्ल वर्षा यानी एसिड रेन का कारण बनती है? तो दोस्तों जानते ही हैं आप, वह है एस ओ टू, ठीक है। दोस्तों ये क्या है? तीव्र गंध युक्त एक तीक्ष्ण विषैली सेल है, सॉरी गैस है, जो कई तरह की औद्योगिक प्रक्रियाओं में और ज्वालामुखियों द्वारा छोड़ी जाती है। एस ओ टू किसका फॉर्मूला है दोस्तों केमिकल, या मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा फिफ्टीन क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से किस प्रक्रिया से प्रकाश ऊर्जा रसायन ऊर्जा में रूपांतरित होती है? तो दोस्तों वह है प्रकाश संश्लेषण, ठीक है, यानी कि फोटोसिंथेसिस। दोस्तों सजीव कोशिकाओं के द्वारा प्रकाशीय ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन करने की जो प्रक्रिया है वह कहलाती है प्रकाश संश्लेषण। और जल, कार्बन डाइऑक्साइड, सूर्य का प्रकाश और क्लोरोफिल यानी कि पर्णहरित को प्रकाश संश्लेषण का अवयव कहते हैं। इसमें से दोस्तों जल और कार्बन डाइऑक्साइड को प्रकाश संश्लेषण का कच्चा माल कहा जाता है, ठीक है। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। हमारा सिक्सटीन क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित विस्फोटकों में से किसमें नाइट्रोग्लिसरीन एक आवश्यक संघटक के रूप में नहीं पाया जाता? तो दोस्तों वह क्या है? वह है दोस्तों एमाटॉल में, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खाद्यान्नों यानी खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए कौन सा रसायन प्रयुक्त किया जाता है? तो दोस्तों वह क्या है? सोडियम बेंजोएट, ठीक है। ये क्या है दोस्तों? एक पदार्थ है जिसका फॉर्मूले की अगर बात करें तो फॉर्मूला है दोस्तों C five H O N C O O N A, ठीक है, C five H O N C O O N A, ठीक है। और दोस्तों ये जो है ई टू वन वन के जो है ई नंबर के साथ व्यापक रूप से प्रयोग किए जाने वाला खाद्य अचार बनाने वाला एजेंट है। इसके अलावा दोस्तों ये जो है बेंजोइक एसिड का सोडियम नमक है और पानी में घुलने पर इस रूप में जो है मौजूद होता है, ठीक है। क्या है दोस्तों ये जो क्या है बेंजोइक एसिड जो होता है उसका सोडियम नमक है। इसके अलावा इसको जो है दोस्तों अक्सर विभिन्न प्रकार के खाद्यों में ऐसे परिरक्षक और एंटीकॉर्जोसी एजेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है, जैसे कि भोजन और सफाई, ठीक है। अभी हमने देखा कि जो खाद्य पदार्थ है उसको सुरक्षित रखने के लिए किस रसायन का प्रयोग होता है, तो दोस्तों वह है सोडियम बेंजोएट, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? जो मैच नहीं करता दोस्तों वो बताना है, अनमैच्ड, तो वह है दोस्तों एंटीबायोटिक्स क्विनिन, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों नाइनटीन क्वेश्चन है, हड्डी खाद के रूप में प्रयुक्त की जाती है क्योंकि इसमें पौध तत्व उपलब्ध हैं। तो दोस्तों वह क्या है? फॉस्फोरस, ठीक है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में सबसे अधिक विशिष्ट ऊष्मा होती है? तो दोस्तों वह है पानी, ठीक है। हाँ, हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मेरुदंड यानी वर्टिब्रल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों वह होती है तैंतीस, ठीक है, थर्टी थ्री। दोस्तों बाहर से जो है मेरुदंड का दृश्य, मेरुदंड के विभिन्न भाग, मेरुदंड के विभिन्न भाग यानी कि रंगीन मानव शरीर रचना में रीढ़ की हड्डी या मेरुदंड, ठीक है। इसको दोस्तों क्या कहते हैं? रीढ़ की हड्डी भी कहते हैं, मेरुदंड भी कहते हैं, वर्टिब्रल भी कहते हैं। और पीठ की हड्डियों का जो समूह है जो मस्तिष्क के पिछले भाग से निकलकर गुदा के पास तक आती है, ये क्या कहलाती है दोस्तों? मेरुदंड, ठीक है। वर्टिब्रल कॉलम या बैकबोन या स्पाइन, ये सब दोस्तों एक ही नाम है। इसमें अगर खंड की बात करें या फिर कह ले कह सकते हैं दोस्तों हम इसमें जो हड्डियों की संख्या होती है कितनी होती है, तो दोस्तों वह होती है थर्टी थ्री, ठीक है, तैंतीस होती है, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, फूल फल तथा बीज धारण करने वाले फूले हुए पौधे क्या कहलाते हैं? तो दोस्तों वह कहलाते हैं एंजियोस्पर्म, ठीक है। दोस्तों बीज क्या पैदा करने वाले पौधे जो हैं दो प्रकार के होते हैं, नग्न या विवृत बीजी और बंद या संवृत बीजी। सपुष्पक संवृत बीजी या आवृत बीजी जो है दोस्तों एक बहुत ही बृहत और सर्वव्यापी उपवर्ग है और इस उपवर्ग के पौधों के जो सभी सदस्य हैं उसमें पुष्प लगते हैं, जिनसे बीज फल के अंदर जो ढकी हुई अवस्था होती है उसमें बनते हैं वह। और ये जो है वनस्पति जगत के सबसे विकसित पौधे हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि फूल फल और बीज धारण करने वाले जो फूले हुए पौधे हैं क्या कहलाते हैं, तो दोस्तों आप कहेंगे कि वह कहलाते हैं एंजियोस्पर्म, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से द्विबीजपत्री कौन है? तो दोस्तों वह है आम, ठीक है। और दोस्तों ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए SSC maker को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, फूल का चमकीला और आकर्षक अंश क्या कहलाता है? क्या कहते हैं दोस्तों उसे बताना है, तो वह है दोस्तों दलपुंज, ठीक है। फूल जो है दोस्तों प्राय किसी पौधे का सबसे आकर्षक हिस्सा होते हैं। इनमें पंखुड़ियों के अलावा जो है पौधे के जननांग होते हैं, जिनमें निषेचन के परिणाम स्वरूप फलों और बीजों का निर्माण होता है। और ये फूल की पंखुड़ियाँ होती हैं जो हमें फूलों के रंग में ही दिखती हैं। क्या कहलाती है दोस्तों? दलपुंज, ठीक है। चमकीला जो आकर्षक अंग अंश होता है।
हमारा ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है दोस्तों, एकल कोशा प्राणियों को वर्गीकृत किसमें किया जाता है? तो दोस्तों वह कौन सा रूप है? प्रोटोजोन के रूप में। ठीक है दोस्तों, प्रोटोजोआ जो है उसके रूप में जाने जाने वाले जीवों में जीवों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है, जिनमें से जो अधिकांश है मुक्त जीवित एकल कोशिका यूकैरियोट्स होते हैं। ठीक है, और दोस्तों इसलिए जो है प्रोटोजोआ डोमेन यूकैरिया में फिट होता है। हालांकि दोस्तों जो है राज्य प्रोटिस्टा के विभिन्न फाइला निकट से संबंधित नहीं है, फिर भी जो पौधों हैं, पौधों, जानवरों और कवक के साथ अन्य राज्यों से उनके बड़े अंतर के कारण उन्हें जो है एक साथ वर्गीकृत किया जाता है। ठीक है दोस्तों, जो प्रो-, प्रोटोजोआ होता है, प्रोटोजोआ नाम का एक गतिशील इतिहास है जिसमें से एक समय में केवल जो है जानवरों की तरह जीवन के एक कोशीय रूप शामिल है। ठीक है, अगर पूछा जाए एकल कोशा प्राणियों को किसमें वर्गीकृत किया जाता है तो दोस्तों वह क्या है? प्रोटोजोआ। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कोलेरा किसके द्वारा होता है? किससे होता है बताइए दोस्तों? तो वह है दोस्तों बैक्टीरिया द्वारा। ठीक है, कोलेरा मीन्स हैजा या फिर विसूचिका, ये सब एक ही नाम है दोस्तों। बैक्टीरिया से होने वाला एक रोग है जो पानी से फैलता है और जिसमें जो है गंभीर दस्त और शरीर में पानी की कमी हो जाती है। लक्षण है इसके, इसमें दोस्तों अगर तुरंत इलाज ना हो तो तुरंत इलाज ना होने पर हैजा जो है जानलेवा हो जाता है। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पौधे के किस भाग में जूट दंतु पाया जाता है? तो दोस्तों वह क्या है? तना। ठीक है, स्टेम जिसे कहते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, अंडे उच्चतम स्रोत है, बताइए किसके होते हैं? तो दोस्तों आप सभी जानते होंगे वह होते हैं किसके? प्रोटीन के। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों प्रोटीन के अन्य सोर्स क्या है जिसमें प्रोटीन जो है भरपूर मात्रा में होता है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, केले के पौधे की जड़ क्या है? तो दोस्तों वह है श्वसन मूल। ठीक है, हमारा लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, दोस्तों पौधे जो अपना खाद्य बना सकते हैं क्या कहलाते हैं? तो दोस्तों वह कहलाते हैं ऑटोट्रॉफ, यानी कि स्वपोषी। दोस्तों स्वपोषी कौन होते हैं? वे सजीव है जो साधारण अकार्बनिक अणुओं से जटिल कार्बनिक यौगिकों का निर्माण कर सकते हैं और ये जो कार्य होता है इस कार्य के लिए जो है आवश्यक ऊर्जा के लिए वे प्रकाश या रासायनिक ऊर्जा का उपयोग करते हैं। स्वपोषी जो होते हैं दोस्तों यानी कि ऑटोट्रॉफ सजीवों को खाद्य श्रृंखला में उत्पादक कहा जाता है। ठीक है, उत्पादक खाद्य श्रृंखला में कहलाते हैं स्वपोषी। याद रखिएगा दोस्तों।
तो दोस्तों ये थे क्रैश कोर्स में साइंस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और ssc maker को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों।